नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Ajay Sahu OnlineClasses पर। दोस्तों, छत्तीसगढ़ के भूगोल की आज की क्लास में हम छत्तीसगढ़ के प्रमुख पाट प्रदेशों के बारे में डिस्कस करेंगे। आज की क्लास में सारे पाट प्रदेश को इस एक ही वीडियो में हम कवर कर देंगे, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, पूरा वीडियो लास्ट तक आप ध्यान से जरूर देखिएगा। अगर आप घर बैठे छत्तीसगढ़ जीएस की तैयारी करना चाहते हैं तो छत्तीसगढ़ जीएस का कंप्लीट पैकेज आपको हमारे mobile application Ajay Sahu online classes पर मिल जाएगा। इसके लिए आपको क्या करना है, playstore पर जाना है, Ajay Sahu online classes type करना है और आपको छत्तीसगढ़ जीएस का नया पैकेज मिल जाएगा। इस न्यू पैकेज में आपको 33 जिले के अनुसार नए अपडेटेड क्लासेस मिलेंगे। अगर आप C G P S C pre main C G V M जैसे किसी भी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं जहां पर छत्तीसगढ़ जीएस पूछा जाता है, तो ये जो पैकेज है आपके लिए बहुत हेल्पफुल सिद्ध होगा। मैप आधारित डिजिटल क्लासेस यहाँ पे लिए जाएंगे। जैसे मैं आपको अभी पढ़ा रहा हूँ, आज का ये वीडियो देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि इस पैकेज में जो वीडियो मिलेगा आपको किस तरीके से मिलेगा। तो वीडियो के साथ साथ पीडीएफ नोट्स मिलेगा, मैप से हम आपको पढ़ाएंगे ताकि आप चीज़ों को आसानी से याद रख सकें। पीडीएफ नोट्स आपको देंगे ताकि आप उसको आसानी से पढ़ सकें। कलरफुल इमेजेस, शॉर्ट ट्रिक्स इत्यादि से आपको पढ़ाया जाएगा ताकि आप चीज़ों को अच्छे से याद रख सकें। तो अधिक जानकारी के लिए आप इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। इस पैकेज में अभी कुछ आठ दस वीडियो अपलोडेड हैं और बाकी के जो वीडियोस हैं वो कंटिन्यूस आपको जैसे भी आप कोर्स सब्सक्राइब करते हैं तो वो आते रहेगा। कुछ लोगों को इंस्टेंट पढ़ने की भी ज़रूरत होती है, जैसे आज से दस दिन बाद कोई एग्ज़ाम है तो वो पैकेज आप ज्वाइन कर सकते हैं। जो हमारे पुराने वीडियोस हैं वहाँ पे हमने अटैच कर दिया है ताकि आप अर्जेंट उन चीज़ों को पढ़ सकते हैं। पुराने मतलब ऐसे नहीं कि उसमें बहुत सारे डेटा चेंजेस हो चुके हैं, वहाँ पे जितने भी चेंजेस हैं उसको हमने अपडेट किया हुआ है। और बाकी अगर आप उस कोर्स से जुड़ते हैं तो नए जो वीडियोस है वो तो आपको मिलते ही रहेंगे। तो अगर किसी को अर्जेंट पढ़ने की ज़रूरत है तो हमने एक व्यवस्था कर दी है कि पुराने चीज़ों को भी हमने वहाँ पे ऐड किया हुआ है, अर्थात पुराने वीडियो को भी ऐड कर दिया है। तो टॉपिक आज का स्टार्ट करते हैं छत्तीसगढ़ के प्रमुख पाट प्रदेश। ठीक है, सबसे जो पहला पाट प्रदेश है उसका नाम है आपका सामरी पाट प्रदेश। सबसे इंपॉर्टेंट पाट प्रदेश है क्योंकि ये सबसे ऊंची पाट प्रदेश है, है ना, ऊंचाई में सबसे ऊंचा है। यहाँ पे छत्तीसगढ़ की जो सबसे ऊंची चोटी है जिसका नाम है गौरलाटा, यहीं पे स्थित है। तो ये सबसे ऊंची ऊंचाई में आप याद रखेंगे, ठीक है। और अगर चौड़ाई या फिर लंबाई या सबसे बड़ा क्षेत्रफल में ऐसे पूछा जाए तो जशपुर पाट प्रदेश है, उसके बारे में भी हम आगे पढ़ेंगे। तो पहले मैं आपको थ्योरी पढ़ाऊँगा, उसके बाद मैप से हर चीज़ मैं आपको याद करवा दूंगा, ध्यान से देखेंगे आपको समझ में चीज़ें आएंगी। तो चलिए हम पढ़ते हैं पहला सामरी पाट प्रदेश। इसका विस्तार, विस्तार मतलब ये कहाँ तक फैला हुआ है, तो सामरी पाट प्रदेश का विस्तार बलरामपुर जिले के सामरी नामक स्थान पर है। इसी सामरी नामक स्थान से इसका नाम सामरी पाट प्रदेश पड़ा है। सामरी नामक स्थान के कुसमी तहसील में इसका विस्तार है।
सामरी पाट में छत्तीसगढ़ की सबसे ऊंची चोटी गौरलाटा, गौरलाटा का जो ऊंचाई है वो पूछा जा सकता है क्योंकि छत्तीसगढ़ की सबसे ऊंची चोटी है, इसकी जो ऊंचाई है वो है वन टू टू फाइव। कैसे याद रखेंगे? One plus two plus two equal to five होता है कि नहीं? कुछ अपने से भी ट्रिक बना लीजिएगा, ठीक है। तो इसकी जो ऊंचाई है वो है बारह सौ पच्चीस मीटर। ये जो क्षेत्र है वो झारखंड से लगा हुआ है, तो जो राज्य है कौन से राज्य, पड़ोसी राज्य झारखंड से लगा हुआ, ये याद रख सकते हैं। इसके पूर्व भाग में जमीरा पाट है और पश्चिम भाग में लहसुन पाट है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इसमें लोग कंफ्यूज भी होते हैं, तो इसको मैं आसानी से आपको ट्रिक से समझाते हैं। तो यहीं पे देखिए, ये आपका सामरी, ये आपका सामरी पाट। अब इसके ये हो गया आपका पूर्व, ठीक है, पूर्व या फिर इसको हम राइट भी कहते हैं। ये है आपका लेफ्ट या फिर पश्चिम। तो आप कैसे याद रखेंगे, सामरी के लेफ्ट में L for left, L for लहसुन, ठीक है। तो लेफ्ट में है लहसुन, L for left, L for लहसुन, और राइट में आपका जमीरा। तो राइट या फिर पूर्व पूछा जाए तो जमीरा, लेफ्ट या फिर पश्चिम पूछा जाए तो लहसुन पाट। ये ट्रिक याद रखेंगे, एल से लेफ्ट और एल से लहसुन, ये ट्रिक आपको याद रखना है। तो शाखा में क्या, जमीरा पाट और लहसुन पाट, ठीक है। जमीरा पाट में बॉक्साइट की अधिकता है और बॉक्साइट की अधिकता के कारण इसको बॉक्साइट की राजधानी के नाम से भी जाना जाता है। तो ये चीज़ भी इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। देखिए जो जसपुर वाला इलाका है, सरगुजा का कुछ कुछ क्षेत्र, बलरामपुर का कुछ कुछ क्षेत्र है, ठीक है। तो इस ये जो पूरा क्षेत्र है इसमें बॉक्साइट जनरली पाया जाता है। तो अगर आप भूल जाएंगे कौन सा खनिज पाया जाता था तो सिर्फ रीजन याद रखेंगे, Jashpur region, Balrampur region bauxite पाया जाता है, तो भी आप गेस करके क्वेश्चन बना लेंगे। अब जो भी चीज़ मैं आपको दिखा रहा हूँ, बताया अभी अभी जो भी चीज़ मैंने थ्योरी, उसको हम मैप से अच्छे से पढ़ लेंगे। तो ये है आपका मैप, ध्यान से देख लेंगे। ये बलरामपुर है, ये आपका जसपुर हो गया, ये सरगुजा हो गया, ठीक है। अगर आपको ये मैप नहीं पता तो छत्तीसगढ़ का मैप मैंने अलग से बनाया हुआ है, वहाँ पे आप देख के चीज़ों को समझ जाएंगे। इसको थोड़ा से जूम करके मैं आपको आसानी से चीज़ें समझाऊंगा। तो यहाँ पे है आपका सामरी पाट, यहाँ पे है आपका सामरी पाट। अब सामरी पाट में देखेंगे, सामरी पाट में छत्तीसगढ़ की सबसे जो ऊंची चोटी है गौरलाटा, इसकी जो ऊंचाई है बाईस सौ पच्चीस मीटर। इसके लेफ्ट में, सामरी पाट के लेफ्ट में L for left, L for लहसुन पाट है, ठीक है। और इसके राइट में जमीरा पाट है। तो राइट या फिर पूर्व ये दिशा के नाम से भी पूछा जा सकता है, इसको याद रखेंगे। और जमीरा पाट फेमस है बॉक्साइट के लिए, इसको बॉक्साइट की राजधानी कहा जाता है। इतना आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं।
अगला पाठ है आपका जारंग पाट। अगला पाठ है आपका जारंग पाट। इसका विस्तार है सरगुजा जिले में, है ना। इसका विस्तार सरगुजा जिले के सीतापुर से लेकर लुंड्रा तक है। यहाँ पर आप देखेंगे यह है सरगुजा, लुंड्रा से सीतापुर तक जारंग पाट का विस्तार है। जशपुर सामरी पाट प्रदेश के अंतर्गत आता है। प्राकृतिक विभाजन जब मैंने आपको पढ़ाया था तो पढ़ाया था पूर्वी बघेलखंड का पठार, जशपुर सामरी पाट प्रदेश, है ना, ऐसे अलग अलग प्राकृतिक विभाजन मैंने आपको बताया था। तो ये जो है जशपुर सामरी पाट प्रदेश के अंतर्गत आता है आपका जारंग पाट। यहाँ पर खनिज पाए जाते हैं और खनिज के यहाँ पर अधिकता है, है ना, बॉक्साइट का भंडार है। खनिज अगर आपसे पूछा जाए तो याद रखेंगे बॉक्साइट। तो ये है आपका जारंग पाट। जारंग पाट में आप इतना ही याद रखिएगा, सफिशिएंट है। फिर अगला है आपका पंडरा पाट। पंद्रह पाट का जो विस्तार है वो है आपका जशपुर के बगीचा वाले क्षेत्र में, और यहाँ पे पंडरा पाट में नदियों का भी उद्गम है। तो पंडरा पाट के खुर्जा पहाड़ में ईब नदी और बखौना चोटी से कन्हार नदी निकलती है। यहाँ पे आप मैप में देख सकते हैं, ये है पंडरा पाट, ये जशपुर वाला इलाका है, जशपुर का आपका बगीचा वाला इलाका है पंडरा पाट। अब पंडरा पाट में आप देखेंगे यहाँ पर ये है आपका खुर्जा पहाड़ जहाँ से ईब नदी निकल रहा है, और ये है आपका बखौना चोटी, और यहाँ से अलग अलग डायरेक्शन में ईब नदी इधर और कन्हार नदी इधर निकल रहा है। जशपुर जिला के आ, में ये फैला हुआ है, है ना। खुर्जा पहाड़ में बॉक्साइट मिलता है और चाय बागान, लीची एवं कटहल इत्यादि के लिए ये क्षेत्र प्रसिद्ध है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया, अभी हम बॉक्साइट बॉक्साइट ज़्यादा पढ़ रहे हैं, तो आप क्या याद रखेंगे, जशपुर, सरगुजा, बलरामपुर, ये जो वाला इलाका है इसमें बॉक्साइट खनिज पाया जाता है। तो अगर आप तुक्का भी मारेंगे यहाँ से संबंधित क्वेश्चन आएगा और आपको खनिज पता नहीं रहेगा, तुक्का भी मारेंगे बॉक्साइट तो आपका क्वेश्चन जो है वो सही हो जाएगा। बस आपको एरिया याद रखना है कौन से एरिया में कौन सा खनिज पाया जाता है। ठीक है, इसको आप देख लीजिएगा, इसको जूम करके भी आप अपना नोट्स वगैरह बना सकते हैं। इसको आप देख लीजिएगा, कुछ इस तरीके से आपको मैपिंग बनाना है। जैसे मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, अगर वैसी मैप आप बनाएंगे तो आपके लिए आसान होगा रिवीजन करने में। ठीक है, जब भी हम पढ़ते हैं तो रिवीजन करते टाइम ज़्यादा चीज़ों को हम फटाफट से देखना रहता है, तो मैप को ही हम देखते हैं फटाफट। अगर आपने शॉर्ट नोट्स बनाया है तो वो चीज़ याद रहता है, इसलिए आप नोट्स ज़रूर बनाइएगा। फिर अगला है आपका कुसमी पाट। कुसमी पाट को ऊपर घाट के नाम से भी जाना जाता है और जशपुर पाट को नीच घाट, निचली घाट के नाम से भी जाना जाता है। इसको क्यों ऊपरी घाट या फिर नीच घाट कहा जाता है, इसको भी हम पढ़ेंगे।
इसका विस्तार हम देख लेते हैं पहले। कुसमी पाट का जो विस्तार है, कुसमी क्षेत्र एवं जशपुर जिला, कुसमी क्षेत्र आपका बलरामपुर जिला में और जशपुर जिले के उत्तरी भाग में कुसमी पाट का उस विस्तार है। देखिए ये है आपका बलरामपुर जिला, बलरामपुर के कुसमी क्षेत्र में और जशपुर जिले के उत्तरी भाग में, ये जशपुर जिला है पूरा, इसके उत्तरी वाले भाग में। तो ये जो हम पूरा देख रहे हैं ये इलाका, ये है आपका कुसमी पाट। इसको ऊपरी घाट भी कहा जाता है। ऊपरी घाट में हम इसको कैसे बांटते हैं? ऊपरी घाट को सीमांकित करने वाला कगार, ये एक कगार या फिर एक पैरामीटर हम लेते हैं, ये आपका निचली घाट है, ठीक है। तो ये जो कगार है, ठीक है, इस कगार के उत्तर में है आपका ऊपरी घाट और इस कगार के दक्षिण में आपका जशपुर पाट या फिर निचली घाट। तो याद रखेंगे ऊपरी घाट को सीमांकित करने वाले कगार के दक्षिण भाग, ये ऊपरी घाट को देखिए, ये ऊपरी घाट के सीमांकित करने वाले ऊपरी घाट को सीमांकित करने वाले कगार के दक्षिण भाग को नीच घाट कहते हैं, ठीक है। तो ये है आपका ऊपरी घाट, इसको सीमांकित करने वाला कगार ये हो गया, अब ये हो गया इसका दक्षिण भाग। तो ये कगार याद रख लेना, इसके उत्तर में आपका ऊपरी घाट और दक्षिण में आपका नीच घाट या जशपुर पाट। जशपुर पाट जो है जशपुर के जशपुर, कुनकुरी, पत्थलगांव और फरसा बहार में है, और बलरामपुर के कुसमी और जशपुर के उत्तरी भाग में हमने देखा था कि कुसमी पाट है। तो कुसमी पाट में तो बस इतना ही आपको याद रखना है। फिर है आपका जशपुर पाट। जशपुर पाट को हमने देखा कि जशपुर पाट को नीच घाट के नाम से भी जाना जाता है। संपूर्ण जशपुर जिले में लगभग लगभग इसका विस्तार है, जैसे जशपुर जिले के जशपुर, कुनकुरी, पत्थलगांव, फरसाबहार इत्यादि में इसका विस्तार हम देखते हैं। इसे हम नीच घाट के नाम से भी जानते हैं। जशपुर जिले में मैनी नदी आपको याद रखना है, मैनी नदी के उत्तर में स्थित समस्त भूभाग को हम नीच घाट कहते हैं, ठीक है। ये आपका जशपुर हो गया, ये आपका मैनी नदी हो गया, है ना। मैनी नदी के उत्तर में स्थित समस्त भूभाग को जशपुर पाट कहते हैं। यहाँ पे अब वही चीज़ लिखा है, ठीक है। मैनी नदी के उत्तर में स्थित समस्त भूभाग को नीच घाट या फिर जशपुर पाट कहते हैं। विशेष में याद रखेंगे यह सबसे बड़ा और सबसे लंबा पाट प्रदेश है। इसकी क्षेत्रफल की हम बात करें तो तिरालीस सौ वर्ग मीटर, कहीं कहीं पर तिरालीस सौ चार वर्ग मीटर भी लिखा हुआ है। नॉमिनल चीज़ें हैं, इसको याद रख सकते हैं, ना। चेंजेस जो है उतना ज़्यादा नहीं है, तिरालीस सौ या फिर तिरालीस सौ चार वर्ग किलोमीटर। तो यहाँ पे आपको क्या याद रखना है, सबसे बड़ा सबसे लंबा, जबकि सामरी में हमने पढ़ा था सबसे ऊंचा पाट प्रदेश। तो ये एक दो फैक्ट है जिसमें आपको कंफ्यूज नहीं होना है।
यहाँ पर लोरो घाटी भी पाया जाता है। लोरो जो घाटी वो फूलों के लिए अत्यधिक प्रसिद्ध है। इसे ईब मैनी घाटी के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। यहीं पे मैनी नदी है, ईब नदी है, तो ईब मैनी घाटी किसको कहते हैं? जशपुर पाट को कहते हैं। एक काकिया क्षेत्र या फिर काकिया घाटी भी पूछा जाता है, तो काकिया क्षेत्र या फिर काकिया घाटी क्या चीज़ है? मैनी नदी जशपुर जिले के पश्चिम सीमा पर, ये आपका जशपुर जिला है, ये मैनी नदी है, तो पश्चिम सीमा पर यहाँ है मैनी नदी अपने पश्चिम सीमा पर छोटी छोटी घाटी का निर्माण करता है, ठीक है, छोटी छोटी घाटी का निर्माण करता है, जिसे ही काकिया क्षेत्र के नाम से जाना जाता है। इस प्रदेश में जशपुर नगर स्थलाकृति भी विद्यमान है। तो जशपुर पार्ट में ये सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखना है। फिर अगला है मैनपाट। मैनपाट भी बहुत ही इम्पोर्टेंट है। मैनपाट छत्तीसगढ़ का सबसे ठंडा प्रदेश है, इसलिए इसको छत्तीसगढ़ का शिमला भी कहा जाता है। जब 1962 में, में जो इंडिया चाइना वाला वार हुआ था, चाइना ने जब तिब्बत पे हमला किया था, तो तिब्बती शरणार्थी थे जो यहीं बसे थे, इसलिए बौद्ध धर्म का केंद्र भी हुआ और इसको छोटा तिब्बत, छत्तीसगढ़ का तिब्बत, छत्तीसगढ़ का शिमला इत्यादि उपनामों से भी जाना जाता है। तो चलिए पढ़ते हैं मैनपाट का सबसे पहले विस्तार। दक्षिण पूर्वी सरगुजा में स्थित है ये। ये अगर आपका सरगुजा है तो दक्षिण पूर्वी मतलब ये यहाँ पर है आपका मैनपाट, ठीक है। जशपुर सामरी पाट प्राकृतिक पाट प्रदेश के अंतर्गत ये आता है। प्राकृतिक प्रदेश जशपुर सामरी पाट प्रदेश, ठीक है। इसकी जो ऊंचाई है ग्यारह सौ बावन मीटर है, एकदम इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। ऊंचाई है आपका ग्यारह सौ बावन मीटर, चौड़ाई उनतीस मीटर के आसपास कहीं लिखा हुआ है कई जगह, तो उसको भी आप ध्यान में रख सकते हैं। छत्तीसगढ़ का सबसे ठंडा स्थल है, इसलिए छत्तीसगढ़ का शिमला भी कहा जाता है। यहाँ से एक नदी निकलती है जिसका नाम है मांड नदी। अब मांड नदी के संदर्भ में आपको ये भी याद रखना है कि मांड नदी से सरभंजा जलप्रपात का भी निर्माण होता है, ठीक है। तिब्बती बसाहट मैंने आपको बता दिया था, 1962 के करीब तिब्बती लोग यहाँ पर आए थे, तिब्बती शरणार्थियाँ यहाँ पे बसे थे, इसलिए बौद्ध धर्म का भी केंद्र, क्योंकि तिब्बती लोग बौद्ध धर्म को ही अपना प्रमुख धर्म मानते हैं, इसलिए बौद्ध धर्म का प्रमुख केंद्र हुआ। यह कुछ प्रमुख हिल स्टेशन भी है, जैसे कि इको पॉइंट, टाइगर पॉइंट, मछली पॉइंट, ये सब चीज़ जो है मैनपाट के अंतर्गत ही आता है। ठंडा प्रदेश होने के कारण इसको छत्तीसगढ़ शिमला कहा जाता है। मैंने आपको ये चीज़ पहले ही बता दिया था। इस एरिया में चाय की खेती अत्यधिक की जाती है, चाय बागान के लिए क्षेत्र प्रसिद्ध है। यहाँ पर कुछ एडवेंचर जोन भी है, जैसे परपाटिया और आपका मालतीपुरी और परपाटिया। इस क्षेत्र में बॉक्साइट खनिज पाया जाता है। जितने भी पाट प्रदेश हम पढ़ रहे हैं सब में हम बॉक्साइट ही पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो छत्तीसगढ़ का शिमला कहा जाता है, छोटा तिब्बत कहा जाता है, उपनाम तो मैंने आपको बता ही दिया था। ये सारी चीज़ें हो गई इसमें। यहाँ पे मैं आपको मैप में जो भी चीज़ें हमने पढ़ा मैनपाट के बारे में वो आपको बता देता हूँ। एक बार और रीज़न करेंगे हम। तो सरगुजा, सरगुजा के दक्षिण पूर्वी भाग में ये जो रेड वाला एरिया आपको दिख रहा है ये है मैनपाट। मैनपाट में इंपॉर्टेंट क्या क्या है, दक्षिण पूर्वी सरगुजा में ये स्थित है। तिब्बती बसाहट, छत्तीसगढ़ का शिमला क्योंकि सबसे ठंडा क्षेत्र है, छत्तीसगढ़ का तिब्बत या फिर छोटा तिब्बत के नाम से जाना जाता है। नदी में मांड नदी निकलती है, मांड नदी से सरभंजा जलप्रपात बनता है। चाय बागान के लिए फेमस है। इसकी जो ऊंचाई है वो है आपका ग्यारह सौ बावन मीटर। बौद्ध धर्म का केंद्र है, तिब्बती बसाहट के कारण बौद्ध धर्म याद रखेंगे। परपाटिया, मालतीपुर जैसे एडवेंचर जोन है और बॉक्साइट खनिज के लिए फेमस है। इतना अगर ध्यान में रखेंगे क्वेश्चन आपसे जरूर बनेगा। अब जितना भी हमने पाट प्रदेश पढ़ा उसको इस एक ही मैप से मैं आपको कंपेयर करके और अच्छे से याद करा देता हूँ क्या क्या चीज़ ध्यान देने योग्य हैं। और इसमें अगर एक साथ हम चीज़ों को पढ़ेंगे तो क्या होता है, अलग अलग पढ़ने और कंपेयर करने से पढ़ने से वो चीज़ें और याद हो जाती है, ठीक है। तो बलरामपुर के ये वाले इलाका सामरी कुसमा वाले इलाका में हमने पढ़ा था सामरी पाट, फिर देखा था कि सामरी पाट के लेफ्ट में आपका लहसुन पाट और राइट में आपका जमीर पाट है ना। और उसके बाद ये जमीरा पाट है, इसको करेक्ट कर लीजिएगा, राइट में जमीरा पाट। सबसे ऊंचा पाट आपका गौरलाट, सबसे ऊंचा पाट है जामरी पाट। गौरलाटा छत्तीसगढ़ का जो सबसे ऊंची चोटी है जिसकी ऊंचाई पच्चीस सौ, बारह सौ पच्चीस मीटर है, ये यहाँ पे स्थित है। सरगुजा में अगर हम देखेंगे तो लुंड्रापुर सीतापुर वाले इलाके में जारंग पाट है और दक्षिण पूर्व सरगुजा में है आपका मैनपाट। यहाँ जसपुर में आएंगे तो जसपुर के बगीचा वाले इलाका में है पेंड्रा पाट और जसपुर कुनकुरी पत्थलगांव फरसाबार ये वाले इलाका में आपका जशपुर पाट। तो जशपुर जो पाट है वो छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा पाट प्रदेश है, जबकि छत्तीसगढ़ का सबसे ऊंचा पाट प्रदेश जो है वो है आपका सामरी पाट। तो ये सारे फैक्ट आपको ध्यान में रखने हैं, जितने भी पाट प्रदेश मैंने आपको पढ़ाया इसके बारे में ये सारे फैक्ट आपको याद रखने हैं, ठीक है।
तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। इंस्टाग्राम पे अगर आप हैं तो इंस्टाग्राम पे आप हमें फॉलो कर लीजिएगा, डेली के जो अपडेट्स है यहाँ पे आपको मिल जाता है। उसी प्रकार Telegram, हमारा Telegram है, सब जगह Ajay Sahu online class search करिए, चाहे वो यूट्यूब हो, फेसबुक हो, इंस्टाग्राम हो, playstore हो और आपका Telegram हो, और सब जगह आप हमें फॉलो कर लीजिएगा ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स मिलते रहें। तो आज के लिए बस इतना ही, नमस्कार, धन्यवाद।